हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। तो दोस्तों R O A R O re exam को लेकर कुछ डाउट मेरे पास आ रहे हैं, कुछ कमेंट में दिखे, कुछ Telegram पे मैसेज आए और कुछ लोगों के कॉल भी आए। वो डाउट क्या क्या है मैं आपसे को बता देता हूँ और वो चीज़ें मैं आप सबका क्लियर कर दूँगा, ठीक है। पहला डाउट है कि री एग्ज़ाम कब होगा, ठीक है। और दूसरा डाउट क्या आ रहा है कि कौन-कौन से लोग परीक्षा दोबारा दे पाएंगे या फिर किसका एडमिट कार्ड जारी होगा। और तीसरा डाउट है कि क्या इसका जो है पोस्ट बढ़ने वाला है या फिर नहीं, ठीक है। तो ये तीनों डाउट मैं आप सबको क्लियर करूंगा और साथ में एक चौथा चीज़ जो है मैं अपनी तरफ से ऐड ऑन करूंगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा SHARE कीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों अभी कुछ देर पहले मैं जब लाइव आया था तो आप सभी को ये डाउट मैं क्लियर किया था, लेकिन फिर से मैं क्लियर कर देता हूँ। री एग्ज़ाम जो है आप सभी का जून और जुलाई में कंडक्ट कराने की बात चल रही है। देखिए pcs का एग्जामिनेशन और RO एग्जामिनेशन का है। री एग्ज़ाम जो होगा, देखिए RO RE-EXAM होगा और pcs का जो है जो है न्यू डेट होगी, ठीक है। तो pcs और RO ARO का जो डेट है वो जून और जुलाई में होगा। अब देखिए RO की दो संभावनाएं बन रही हैं। पहला संभावना ये बन रहा है कि जो इनकी मुख्य परीक्षा का डेट डिसाइड किया गया था RO का, हो सकता है उसी डेट पे कंडक्ट कराने की कोशिश करें या फिर उसके पहले अगर कोई डेट अगर इनकी सही मिल गई तो उस डेट में RO ARO का एग्जामिनेशन कंडक्ट करा देंगे, पहली चीज़। दूसरी चीज़ जो है, एक Update और है कि RO ARO और pcs में जो है pcs की परीक्षा जो है पहले कराई जाएगी, ठीक है। जो ज़्यादातर चांसेज है कि pcs पहले होगा, RO ARO उसके बाद होगा, लेकिन जून और जुलाई में ही ये पेपर कंडक्ट कराए जाएंगे। पहला डाउट हो सकता है क्लियर हो गया होगा आपका। दूसरा डाउट है कि कौन-कौन से लोग परीक्षा दे पाएंगे, क्योंकि काफ़ी सारे जो क्वेश्चन मिले मुझे कि जो लोग पेपर दिए हैं क्या उन्हीं का एडमिट कार्ड आएगा, या फिर जो लोग पेपर नहीं, सर एक, एक कमेंट आया था मेरे पास कि सर मैंने पेपर नहीं दे पाई थी, मतलब फॉर्म भरा था मैंने, तो क्या मेरा एडमिट कार्ड आएगा या फिर नहीं, क्या मैं तैयारी करूं। तो देखिए इसका जवाब ये है कि जिन जिन लोगों ने फॉर्म भरा था, जिनका जिनका एडमिट कार्ड आ, RO ARO 2024 के लिए इशू किया गया था, मतलब जैसे फॉर्म भरने के बाद कुछ लोगों के फॉर्म निरस्त किए जाते हैं ना, मतलब रद्द कर दिए जाते हैं, तो उसी तरह तो जिनका जिनका एडमिट कार्ड जारी किया गया था वे सारे लोग एलिजिबल होंगे री एग्ज़ाम के लिए। फिर से मैं क्लियर कर दे रहा हूँ, जो लोग का एडमिट कार्ड जारी किया गया था पेपर के लिए वो लोग पेपर दे पाएंगे, ठीक है। यानी कि जिनका जिनका एडमिट कार्ड जारी किया गया था सारे लोग पेपर दे पाएंगे री एग्ज़ाम। और तीसरा जो है पोस्ट बढ़ने की, तो पोस्ट बढ़ने वाली जो देखिए ये बात जो है अभी ऐसा कुछ है नहीं, बाकी अगर पोस्ट बढ़ेगा तो मैं आपसे को बता दूंगा, ठीक है। तो तीनों डाउट क्लियर हो गए, री एग्ज़ाम कब तक होगा, पोस्ट बढ़ेंगी नहीं बढ़ेंगी, और तीसरा जो है कौन-कौन से लोग परीक्षा दे पाएंगे, ठीक है। और चौथा चीज़ मैं अपनी तरफ से जो ऐड ऑन करने जा रहा हूँ, ठीक है, आप सभी का जो है पेपर जो है आप सभी को बता दिया कब तक होगा। तो मैं ये सोच रहा हूँ कि कुछ आप सभी के लिए डेली एक स्टार्ट करूँ कि जैसे कि आप लोग उससे टच में बने रहें। समय भरपूर है, आप थोड़ा थोड़ा ही पढ़ोगे तो चीज़ें अच्छे तरीके से चलती जाएंगी। इस चीज़ के लिए जो है आप कमेंट बॉक्स में अपना ज़रूर कमेंट करिएगा कि क्या ये मेरा इनिशिएटिव सही रहेगा या फिर नहीं, ठीक है। देखिए मैं सोच रहा हूँ कि एक पाँच दस दस मिनट की हिंदी की और करंट अफेयर की वीडियो बनाता रहूँगा, ठीक है। दस दस मिनट की जो है उस दस से पंद्रह मिनट होगा, उससे बड़ी नहीं होगी। हिंदी का दस दस मिनट का और पंद्रह मिनट का, ठीक है, और करंट अफेयर का। ये हिंदी और करंट अफेयर की बात है कि छोटे छोटे वीडियो मैं आप सबको डेली देता रहूँगा या फिर अल्टरनेट देता रहूँगा, जिससे आप सभी टच में रहें और थोड़े थोड़ी चीज़ जो है आपको इतने टाइम में हो जाएगी कि इससे होगा कि आप करंट अफेयर के जो बीस से बाईस क्वेश्चन आते हैं उससे आप सत्रह से अट्ठारह क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट वहीं से कर पाओगे। और हिंदी का जो है जो साठ क्वेश्चन है, साठ में से पचपन प्लस आपका स्कोर उसमें से बनेगा। इसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, देखिए वीडियो आप सभी को यूट्यूब पे मैं फ्री में कंटेंट प्रोवाइड कर दूंगा और फ्री में ही Telegram पे भी आप सभी के लिए क्विज कंडक्ट कराऊंगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है चैनल का, आप उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये मेरा इनिशिएटिव है, अगर आप सभी कमेंट करके बताइए कैसा इनिशिएटिव है तो उस पर विचार मैं करूँगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपके जो भी डाउट थे वो क्लियर हो चुके होंगे। तो इस चीज़ को लेकर कोई भी कमेंट नहीं करेगा कि री एग्ज़ाम कब तक होगा और कौन-कौन से लोग परीक्षा दे पाएंगे, मैं दे पाऊँगा नहीं दे पाऊँगा, या फिर जो है पोस्ट बढ़ी है नहीं बढ़ी है। और ये खासकर मेरे जो इनिशिएटिव है जो मैं सोचा हूँ कि छोटी-छोटी वीडियो आप सभी को डेली या फिर अल्टरनेट प्रोवाइड करूँगा हिंदी और करंट अफेयर की, जिससे आप सभी का जो है इस सेक्शन में जो है अच्छा स्कोर हो पाए, ठीक है। तो मतलब ये है कि सत्तर से अस्सी नंबर के जो है आप यहीं से कर जाओगे, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। Thank you. और दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा और साथ ही साथ Telegram को ज्वाइन करना ज़रूर ज़रूर याद रखिएगा, ठीक है। Thank you.